hello dosto, aap logo ko Gulab study में स्वागत है। तो चलिए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन दिया है समांतर श्रेणी एक बटे नौ, चार बटे नौ, सात बटे नौ का n वा पद ज्ञात कीजिए। तो देखिए दोस्तों, इसमें दिया गया समांतर श्रेणी है आपका एक बटे नौ, चार बटे नौ और सात बटे नौ डैश डैश। ठीक है, इसमें हमें n वा पद ज्ञात करना है दोस्तों। तो हम लोग जानते हैं प्रथम पद, समांतर श्रेणी का प्रथम पद जो भी श्रेणी दिया रहता है उसका स्टार्ट वाला पद जो होता है वह प्रथम पद कहलाता है। अर्थात इसमें हमें प्रथम पद दिया है दोस्तों, प्रथम पद ए का मान है एक बटे नौ। अब क्या निकालते हैं दोस्तों, सर्वांतर निकालते हैं। तो आप लोग जानते हो सर्वांतर कैसे निकालते हैं दोस्तों, डी का मान कैसे निकालते हैं, दूसरे पद में प्रथम पद को घटाया जाता है। तो दूसरा पद हमारा चार बटे नौ है और प्रथम पद आपका है एक बटे नौ, इसमें घटाएंगे तो क्या मिलेगा, सर्वांतर। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। इसका एलसीएम आ जाएगा नौ और ये आ जाता है चार माइनस वन। ठीक है, इतना तो आप लोग जानते हैं दोस्तों। तो डी का मान यहाँ से मिल जाएगा तीन बटे नौ। ठीक है दोस्तों, अब इसको कटाने पर आ जाएगा तीन एकम तीन, तीन तीन नौ। तो यहाँ से डी का हमें मान मिला है दोस्तों एक बटे तीन मिलेगा, एक बटे तीन। ठीक है दोस्तों, डी का वैल्यू मिला हमें एक बटे तीन। अब देखिए दोस्तों, हमें क्वेश्चन में क्या बोला है कि n वा पद ज्ञात करने के लिए बोला है। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं n वा पद का फार्मूला क्या कहता है, n वा पद। ठीक है, n वा पद का फार्मूला ये बोलता है T N equal to A plus N minus one into D. ठीक है दोस्तों, अब इसमें n वा पद का मान निकालने के लिए यहाँ पर ए का मान को पुट करना पड़ेगा और डी के मान को पुट करना पड़ेगा। क्योंकि हमने प्रथम पद निकाल रखा है ए इक्वल टू एक बटे नौ और सर्वांतर है हमारा डी इक्वल टू एक बटे तीन है, इसमें पुट करके n वा पद चलिए निकाल लेते हैं। तो ए का मान यहाँ पर रख देते हैं एक बटे नौ एन माइनस वन, यहाँ पर डी का वैल्यू पुट कर देते हैं एक बटे तीन। ठीक है, ठीक है दोस्तों, यहाँ तक चलिए अगला सॉल्व करते हैं। देखिए एक बटे नौ प्लस एक बटे तीन का गुणा इसमें कर देते हैं एन माइनस वन बटे तीन। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसका एलसीएम आ जाएगा नौ, दोनों का एलसीएम कितना आएगा नौ है ना। तो ये नौ नौ कटाता है एक बार में, तो एक और ये आ जाता है तीन, जो है नौ को कितने बार में कटाता है, तीन बार में, तो तीन का गुणा अंश में होगा तो ये आ जाएगा तीन एन माइनस वन।
ठीक है दोस्तों, फिर उसके पश्चात टी एन का मान मिल जाएगा वन प्लस थ्री का मल्टीप्लाई कीजिए तो थ्री एन माइनस थ्री आएगा बटे नाइन। ठीक है, यहाँ तक दोस्तों। अब देखिए अगला स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, टी एन इक्वल टू तीन एन, एक में तीन घटे आएगा तो आ जाएगा माइनस दो बटे नौ। देखिए दोस्तों, यही हमारा n वा पद है, यही इसका उत्तर है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।